नमस्कार, स्वागत है आप सभी का next9sport में। आपके साथ मैं हूं शशिप्रिया और एक बार फिर से हाजिर हूं। और स्पोर्ट्स में जिस तरीके से लगातार नए नए कीर्तिमान स्थापित हो रहे हैं, ये अपने आप में बड़ी खुशी की बात है। एक बार फिर से मुंबई इंडियंस चैंपियन बन गई है। जी हाँ, मुंबई इंडियन इस बार एक बार फिर से बाजी मार ली है। rohit sharma की अगुवाई वाली मुंबई इंडियंस चौथी बार ipl में जीत दर्ज कर चुकी है और मुंबई ने रविवार को रोमांचक खिताबी मुकाबले में chennai super kings को एक रन से मात दी है। मुकाबला जीत और हार पे होता है और चाहे वो एक रन का हो या दस का, जीत तो जीत होती है। तो इसी तरीके से मुंबई एक बार फिर से खिताबी पार्टी बन चुकी है और इस मुकाबले में उसने खिताब जीत लिया है। सेहरा जीत का उसके सर बंध चुका है। मुंबई की टीम चौथा खिताब जीतकर ipl की सबसे सफल टीम बन गई है। मुंबई के बाद वाली हम आपको बता दें कि जो दूसरे नंबर पर खिताब जीतने के मामले में महेंद्र सिंह धोनी के नेतृत्व वाली चेन्नई है। चेन्नई की टीम ipl के तीन खिताब अपने नाम कर चुकी है। हैदराबाद के राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में ये मैच जो है वो खेला गया और इसमें एक सौ उनचास रन की चुनौती पेश की थी और जवाब में चेन्नई की टीम में शेन वॉटसन अस्सी की शानदार पारी खेल रहे थे और जवाब में चेन्नई की टीम से जिस तरीके से खेला जा रहा था और स्कोर बनाए जा रहे थे, लग रहा था एक समय में कि मुंबई के तो छक्के छूटने वाले हैं, लेकिन नहीं, पासा पलट गया। खेल में तो कुछ भी हो सकता है, कभी भी कभी भी सारे जो आंकड़े हैं वो बदल सकते हैं। बिल्कुल ऐसा ही हुआ रविवार के मैच में, फाइनल जो मैच था उसमें। और इस तरीके से हम आपको बता दें कि बीस ओवर में सात विकेट के नुकसान पर सिर्फ एक सौ अड़तालीस रन ही बना सकी चेन्नई की टीम। और चेन्नई को आखिरी ओवर में जीत के लिए नौ रन की दरकार थी और क्रीज पर वॉटसन और रविंद्र जडेजा नाबाद थे। मुंबई के कप्तान ने आखिरी ओवर डालने की जिम्मेदारी अनुभवी लसित मलिंगा को दी थी। मलिंगा ने पहली गेंद पर एक रन, दूसरी गेंद पर भी एक और तीसरे गेंद पर दो रन दिए। इस समय तक लग रहा था कि मैच अब मुंबई के हाथ से निकल जाएगा, लेकिन वॉटसन की चौथी गेंद पर रन आउट होते ही मैच में नया मोड़ आ गया और सबकी दिल थम गए और सब सोचने लगे कि आखिर अब आगे क्या होने वाला है। आखिरी गेंद पर चेन्नई को जीत के लिए दो रन की जरूरत थी, मगर मलिंगा ने शार्दुल को एलबीडब्ल्यू आउट कर मुंबई को जीत दिला दी। इसके अलावा चेन्नई के लिए फाफ डुप्लेसिस छब्बीस, सुरेश रैना आठ, एम एस धोनी दो, अंबाती रायडू ने एक रन बनाया। मुंबई की ओर से जसप्रीत बुमराह ने दो, राहुल चहर, लसित मलिंगा और कृणाल पांड्या ने एक एक विकेट झटका। मुंबई ने पहले बल्लेबाजी करते हुए जिस तरीके से निर्धारित 20 ओवर में 8 विकेट गंवाकर एक सौ उनचास रन का स्कोर खड़ा किया था, उसे ध्वस्त नहीं कर पाई चेन्नई और चेन्नई को यहां पर खामियाजा भुगतना पड़ा। महज एक रनों की वजह से चेन्नई पिछड़ गई और मुंबई को मौका मिल गया एक बार फिर से इतिहास रचने का। मुंबई के लिए सर्वाधिक रन किरोन पोलार्ड ने बनाए और उन्होंने नाबाद 41 रन बनाए थे, जिसकी बदौलत मुंबई को ये बड़ी जीत हासिल हुई है। तो चौथी बार इतिहास रच दिया है मुंबई ने और मुंबई की तरह जिस तरीके से लगातार तमाम टीम है वो खेल रहे हैं, सभी बनना चाहते हैं और सभी कुछ ना कुछ बेहतर करना चाहते हैं। चलिए, तो सभी को बेहतर करना चाहिए, चाहे वो खेल हो या फिर अन्य क्षेत्र। तो आप भी बेहतर कीजिए और अपने सुझाव हमें जरूर दीजिए। नमस्कार, देखते रहिए next9sport.